जय श्री राम दोस्तों, आज हम शुरू करते हैं वाटिका कार्यपुस्तिका का पाठ चौदह, जिसका नाम है भक्ति निधि माधुरी। इसमें पहला प्रश्न दिया गया है, नीचे दी गई पंक्तियों के रचयिता कौन है? इसमें कुछ पंक्तियाँ दी गई है, उनके रचयिता बताने हैं। जैसे कि पहली पंक्ति है, अधर सुधारस मुरली राजत, इसके है meerabai के द्वारा लिखी गई है। दूसरी है, खेलत खात फिरे अंगना, यह है rashkhan, rashkhan की। तीसरी है, पर उपदेश कुशल बहुतेरे, यह है Tulsidas की। चौथी है, कोटिक ते कल धोत के धाम, यह rashkhan की। पांचवी, भगत बछल गोपाल, यह है meerabai की। छठी है, मानुष तनु गुण ज्ञान निधाना, यह है Tulsidas की पंक्तियाँ। हम इस प्रकार से इन सभी पंक्तियों के लेखक लिख लेते हैं। अब आगे चलते हैं प्रश्न नंबर दो पर। प्रश्न नंबर दो है, नीचे दिए गए तद्भव शब्दों के तत्सम शब्द लिखने हैं। ये तद्भव शब्द दिए गए हैं कुछ, इनके तत्सम शब्द लिखने हैं। इसमें पहला शब्द है कुशल, इसका होगा कुशल। पशु का पशु, मानुष का मानुष का मनुष्य, धर्म का धर्म, शोभित का शोभित, तालाब का तालाब, ये इनके तत्सम शब्द है। सही। अब इससे आगे है प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन दिया गया है, दिए गए शब्दों के तद्भव रूप लिखिए, लिखने हैं। बताइए, इन शब्दों के तद्भव रूप लिखने हैं। चलिए लिखते हैं। पहला पर, पहला शब्द है विशाल। विशाल का क्या होगा? विशाल। कोटि का होगा करोड़। कादर का होगा कढ़ा। भरमर का होगा भोरा। वर्षा का होगा बरसा। और कछोटी का होगा लंगोटी। ठीक। प्रश्न नंबर चार, नीचे दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द बताइए। इसमें कुछ शब्द दिए गए हैं, उनके समानार्थी शब्द। समानार्थी शब्द को पर्यायवाची शब्द भी कहा जाता है। ठीक है। पहला शब्द है मोर। मोर का म्यूर लिख सकते हैं, म्यूर। ठीक। नैना का नेत्र, नूपुर का पायल। ठीक। वर्षा का बारिश। पग पैर को बोलते हैं। काग को कौवा। ठीक। माखन मक्खन। अब प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित पंक्तियों को पाठ्यपुस्तक के अनुसार क्रम में <clears throat> सजाइए। ये कुछ सात पंक्तियां दी गई है, इनको ऊपर नीचे करके क्रम में सजाना है। ठीक है। इसमें सबसे पहले कौन सी पंक्ति आएगी वो हम अपनी पाठ्यपुस्तक से देखकर लिखेंगे। चलिए लिखते हैं। सबसे पहले आएगी बसो मेरे नैनन में नंदलाल। ठीक। दूसरे नंबर पर आएगी मोर वाली, मोर मुकुट मकरा करत कुंडल। तीसरे नंबर पर आएगी अरुण वाली, अरुण तिलक दिए भाल। चौथे पर आएगी मोहनी मूर्ति सांवरी सोरती।
इसके बाद आएगी नैना बसे विशाल, बने विशाल। इसके बाद आएगी अदर सुधा रस मुरली जात राजत, ठीक है। और लास्ट में कौन सी आएगी? उर वैजंती माल। तो इन पंक्तियों को ही ऊपर नीचे अपने पाठ्य पुस्तक में जो दी गई पंक्तियाँ हैं उनके अनुसार लगाना है। अब इसके बाद है प्रश्न नंबर छः। वाक्य पढ़कर बताइए कि रेखांकित शब्द स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। इसमें कुछ वाक्य दिए गए हैं, इनमें एक रेखांकित शब्द है हर वाक्य के अंदर, उसको बताना है वह स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। इसमें का है तेरी बनी सिर सुंदर चोटी, चोटी क्या है? स्त्रीलिंग। दूसरे वाक्य में लकोटी, लकोटी भी क्या हुआ? स्त्रीलिंग हुआ। चौथे में कलधोत, कलधोत है पुल्लिंग। <clears throat> पेजनी, पेजनी होगा स्त्रीलिंग। नैनन मतलब आंखें, आंख, आंख क्या है? पुल्लिंग। कुंजन, कुंजन भी क्या होता है? पुल्लिंग होता है। इस प्रकार से इन शब्दों का स्त्रीलिंग और पुल्लिंग लिख दिया गया है। इसी के साथ हमारी वीडियो समाप्त होती है। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सभी कार्यपुस्तिका के पाठों को आप देख सकें और अपनी क्लास में करा सकें।